अब दोस्तों मेरे विसानी आप सबीका फिर्द्व सब्सक्राइब करता हूं अपने यूट्यूब चनल गुर्मेट चॉपर दोस्तों सुड़ें बात करें इंडियन कोश्टगार के जिन्नावीक के लिए आप लोग नावदेन किया थे जीडी के लिए तो इसका जो एड्मि करने से पहले मैं आप से निवेजन करूंगा कि आप हमारे चनल पर नहीं आएं तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करना और बैल आइकन को दोबारा नहीं भूलें क्योंकि दोस्तों हम इसमें जितनी भी गवर्मेंट जोब एड्मिट का डिजल और सले बस जारी होते हैं हम आ आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी प्रवाइड करा दो हम सबसे पहले हम बात करें इसके बैस की 01 2019 का यह बैस है जिसमें आप लोगों नाविजन किये थे कोस्ट गार्ड में नाविक्यों में जीडी के लिए जिसका जो एड्मिट कार्ड है वह 31 जुलाइड 2018 जा जो इसमें फॉर्म फिल किये थे वह एक जुलाइड 2018 से लेकर 10 जुलाइड 2018 तक आपने इसमें आविदन किये थे पुश्का जो एड्मिट कार्ड है आपने लिंक दिया हुआ है डाउनलोड नाविक जीडी 01 2019 बैच एड्मिट कार्ड 2018 आपको क्लिक करेंगे तो आप अपन 20 ज़ॉलाइ दोज बाट भंट जानकरी अ जाणकरी कार्स लिंक से फुलाइड पर हुआ से उसके आपको शर्चे पहले ठर्ट होय और फिजीकल टेस्ट 555 Most NanaFit लगई गी इसमे जो एकिपार उसके बागे नहीं करेंएं इसके जिए रिए आपको दिया हुआ हुआ है आपक क्वेस्ट होगा आल कोश्चन विल भी मल्टिपल अब्जेक्टि टाइप जो आपके कोश्चन आएंगे और 12 स्टेंडर्ड बेस के रहेंगे कोश्चन विल भी आक्ष इंदी और इंग्लीज दोनों में आपसे कोश्चन पूछे जाएंगे दिया नो नेगेटिव मार्किंग कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं रहेंगी तो इसमें जो आपके स्लेबस हैं वह यहां पर दिया हुआ है मैतमेटिक फिजिक्स बायो केमेस्ट्री बेसिक केमेस्ट्री और इंगलिस जो रहेंगी ट्वैल्ट क्लास टेंडर्ड करेंगी जो अंदर सब्जेक्ट रहेंगे वह सब आप इस वाली पोश्ट से हमारी देख सकते हैं जैसे कि हमने आपको बताया मैतमेटिक के जो कोशन आएंगे वह यहां पर दियो है इस तरह कोशन आएंगे इसमें और फिजिक्स के जो रहेंगे सलेबस फिजिक्स यह हैं आप आप देख नोट कर सकते हैं बेसिक के जो तोपिक हैं यहां पर दियो हैं इंगली के नोट करकर अपने जो एक्जाम है इसके तयारी कर सकते हैं नैक्स चलते हैं इसमें जो फिट्नेस टैस्ट होगा फिजिकल एफिजिंस टैस्ट उसमें आपका केंडिटेट्स विल एफ कंपलीट 1.6 km एक पॉइंट 6 km आपको कंप्लिट करनी है और साथ में उठक बैटक रहेगी 20 और पुश अब 10 होंगे इसमें जो आपकी होनी चाहिए वह 157 cm होनी चाहिए और आपका जो अपकी जो चेस्ट है वह 5 cm की एक्सपेंशन होना चाहिए चेस्ट का वेट मस्ट बेकोरडिंग टूब आपके जो बेट आपके आपके जो वह एक्ट के कोडिया चाहिए और आपकी जो आइज है वह जो बैटर आइस वह विदाट ग्लास जोनी चाहिए वह शिक्स अपन शिक बोड़ी आपके किसी भी बोड़ी के पार्ट पर टैटू नहीं होना चाहिए तो यह आपका जो मेडिकल एक्जामिनेशन होगा और फिजिकल एफिसेंसी टेस्ट रहेगा वह हमने आपको यहां पर दियावाइस पोस्टन आप चेक कर सकते हैं तो दोस्तों आपको हमने इस